दोस्तों, भारत को दो सौ छियासठ रन बनाने थे और इसके बाद शुभमन गिल ने भी जड़ दिया था शतक, लेकिन इसके बावजूद भारतीय टीम को लगा था बड़ा झटका और दोस्तों बांग्लादेश की टीम ने कर दिया था भारत का बुरा हाल। जी हाँ दोस्तों, भारत बांग्लादेश की टीम के बीच आखिरी मुकाबला जब हुआ था तो उस मुकाबले में बांग्लादेश की टीम ने कमाल का प्रदर्शन करते हुए भारतीय टीम को कड़ी टक्कर दी थी, जहां उस मैच में बांग्लादेश की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए दो सौ पैंसठ रन बनाए थे आठ विकेट के नुकसान पर और उस मैच में कप्तान साकिबुल हसन ने अस्सी रनों की पारी खेली थी तो हरदोई ने भी चौवन रन बनाए थे। तो आखिरी में आकर नुसाद अहमद ने चौवालीस रनों की पारी खेल डाली थी, जहां गेंदबाजी में भारत की तरफ से शार्दुल ठाकुर को तीन विकेट हाथ लगी थी तो मोहम्मद शमी ने भी दो विकेट चटकाए थे। और जब इसके जवाब में भारत की टीम टारगेट का पीछा करने उतरी तो फिर दोस्तों भारत की शुरुआत बेहद ही खराब रही, क्योंकि कप्तान रोहित शर्मा अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे। लेकिन एक तरफ इस मैच में शुभमन गिल कमाल की बैटिंग कर रहे थे और उन्होंने इस मैच में एक सौ इक्कीस रनों की शानदार पारी खेली थी, लेकिन दोस्तों उनकी ये शानदार पारी भारत को जीत नहीं दिलवा पाई थी, क्योंकि दोस्तों भारत की team Asia cup super four का ये मुकाबला छह रनों से हार गया था। और दोस्तों बांग्लादेश की टीम पिछले चार मैचों से भारत को पूरे तीन बार हरा चुकी है और ऐसे में पिछले चार मैचों के आंकड़ों को देखें तो पूरी तरह बांग्लादेश का पलड़ा भारत पर भारी है, जहां दो हज़ार बाईस में इन दोनों टीमों के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज हुई थी और उस वनडे सीरीज को बांग्लादेश की टीम ने दो एक से अपने नाम करा था, जहां बांग्लादेश की टीम ने पहला वनडे मैच एक विकेट से जीता था तो दूसरा वनडे मैच उन्होंने पांच रनों से जीता। तो दोस्तों इसके बाद भारत ने तीसरे वनडे मैच में दो सौ सत्ताईस रनों के बड़े अंतर से बांग्लादेश को हराया था और दोस्तों उस मैच में ईशान किशन ने दोहरा शतक जड़ा था। तो दोस्तों इसके बाद जब इन दोनों टीमों के बीच आखिरी मुकाबला एशिया कप में हुआ था तो उस मुकाबले को बांग्लादेश की टीम ने छह रनों से जीत लिया था। ऐसे में दोस्तों चार मैचों के आंकड़ों के हिसाब से पूरी तरह बांग्लादेश का पलड़ा भारी दिखता है। ऐसे में दोस्तों भारत की टीम बांग्लादेश की टीम को इस वर्ल्ड कप मुकाबले में बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेगी, क्योंकि दोस्तों बांग्लादेश की टीम को अगर एक मौका मिल गया तो फिर दोस्तों भारतीय टीम के ऊपर वो पूरी तरह भारी पड़ सकती है। पिछले कुछ आंकड़े तो यही बता रहे हैं। हालांकि दोस्तों इन दोनों टीमों के बीच वर्ल्ड कप में अब तक चार मैच हुए हैं और चार में से केवल एक ही मैच बांग्लादेश जीत पाया है। तो दोस्तों तीन मैच भारत ने जीते हैं और दोस्तों यहां पर पूरी तरह भारत का पलड़ा भारी दिखता है। और दोस्तों ऐसे में भारत की टीम अपनी तगड़ी प्लेइंग इलेवन के साथ इस मुकाबले में खेलने उतरेगी, जिसके सामने बांग्लादेश की टीम का टिकना बहुत ही मुश्किल होने वाला है। और इन दोनों टीमों के बीच ये बड़ा मुकाबला उन्नीस अक्टूबर को खेला जाएगा और दोस्तों इस मैच की टाइमिंग दोपहर के दो बजे की रहेगी और ये मुकाबला पुणे के मैदान पर होगा, जहां दोस्तों पुणे का मैदान आमतौर पर हाई स्कोरिंग के लिए जाना जाता है। इस मैदान में काली मिट्टी है जिससे उछाल ज्यादा मिलता है और बल्लेबाजों को ज्यादा मदद मिलती है। और इस मैदान पर वनडे मैच में सबसे ज्यादा रनों का स्कोर तीन सौ छप्पन रन बने हैं, तो सबसे कम स्कोर दो सौ बत्तीस रन बने हैं और यही आंकड़े दर्शाते हैं कि ये पिच बल्लेबाजों के लिए कितनी अच्छी है। इसके अलावा तेज गेंदबाज इस मैदान पर बाउंसरों का अच्छा इस्तेमाल कर सकते हैं और बैट्समैन को परेशानी में डाल सकते हैं। जहां इस मैदान पर जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज जैसे घातक गेंदबाज बांग्लादेश के ऊपर पूरी तरह भारी पड़ते दिखाई देंगे। ऐसे में दोस्तों इस मैदान के अब तक के आंकड़ों की बात करें तो इस मैदान पर अब तक सात मुकाबले हुए हैं। सात में से चार बार पहले बैटिंग करने वाली टीम मुकाबला जीती है, तो दोस्तों दूसरी समय बैटिंग करने वाली टीम तीन मुकाबले जीती है। ऐसे में दोस्तों इस मैदान पर जो टीम टॉस जीतेगी वो सीधा बैटिंग करने के लिए देखेगी। ऐसे में दोस्तों आपको क्या लगता है, भारत की टीम अपनी चौथी लगातार जीत हासिल कर पाएगी कि नहीं? आप अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट में जरूर बताएं।